हाई गैज स्वागर से मेरे तनाय डिजाइनर चैनल में आप सभी का आज हम सुन्दर सा एक नेक डिजाइन देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह हमारी लंबाई और चोडाई में तीन इंच की पट्टी है इसको ट्रैंगल सेप में हम फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे पहले ध्यान से रहिए मैं किस तरह सिलाई लगा रहे हूं पूरे ट्रैंगल सेप को हम इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे यह हमारा पूरा रेडी हो गया अब इसको हम नेक के उपर लगाएंगे मैंने इस नेक को हलके से मटके सेप में कटिंग किया हुआ है इसको बराबर एक दुसरे के करीब में रखते हुए सिलाई लगा लेंगे हम और फी तक आप लोग हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए वीडियो में लाप्स तक बने रहिएगा एक एक करके हम सारी पतिया जोड लेंगे इसमें बहुत ही प्यारा सा डिजाइन है एक बार वीडियो को पूरा वाज कीजिए एक बार देखने के बाद यह पूरा समझ में आ जाएगा दुबारा देखने की जुरुत नहीं पड़ेगी लुक्त पारिकी से मैं आप लोगों को दिखा रही हूं यह डिजाइन बना के वीडियो की स्कीप मत कीजिएगा एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरह से निकाल लेंगे हम अब इसमें हम पाइपिन लगाएंगे यह हमारी एक किंच की पर्टी है चौड़ी इसको एक साइट से फोल्ड सिलाई करके फोल्डिंग लगा लेंगे अच्छे से मार्किंग करके एक पराबर इसको हम सिलाई लगाएंगे यह हमारी हो गई अब इसको हम नेक में जॉइंट करेंगे एक पराबर रखते हुए एक पर की सिलाई पर इसको जॉइंट कर लेंगे इसके बाद हमारा जो भी एक्स्ट्रा फैबरिक आएगा उसको हम निकाल लेंगे हमारी पट्टी जो फोल्ड करें तो मोटी पतली नहीं आनी चाहिए एक बराबर गिरेगी इसलिए एक्स्ट्रा फैबरिक को हम निकाल लेंगे अब मैं पट्टी को बनाऊंगी फोल्ड करके पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक बराबर चिलाई लगा लेंगे हम सिलाई हमको पट्टी से साइट लगानी है उसके उपर नहीं लगानी है यहां थोड़ा सा अब ध्यान दीजिएगा सिने के टाइप हमारी पैपिन रेडी हो गई है अब इस डिजाइन में हम मोती डालेंगे इसको लॉक करना होता है इस तरह से एक बार एक सी मोती उसमें डालके अच्छे से इसको लॉक कर लेंगे मोती डाल लेने से यह होता है कि हमारा जो डिजाइन है वो ब्लाउज में चिपक के रहता है खुलता नहीं है इसे तरह से हम हर एक डिजाइन को मोती से लॉक कर लेंगे अच्छे से दो बर टाका लगाते हुए इसको बरेकी से लॉक कर लीजिए इसे तरह से हम सारे डिजाइन को लॉक कर लेंगे सब रखें देखें हमने पूरा मोती लगा लिया है अब इसमें डॉट डाल लेते हैं हम पीछे की जो दोनों डॉट आती है उसको हम डालके पटी लगा लेंगे अब मैं इसमें पटी अटेच्च कर रहे हूं आप सबको ये वीडियो कैसी लागे कमेंट में जरूर बताएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा हमारा ये बैक नेक रेडि हो गया मैं इसमें डॉरी डाल लेती हूं फिर आपको फाइनल लुक दिखाती हूं तो ये देखिए गाइस पूरी तरह से पैक नेक रिजाने रेडि हो चुका है आपको ये कैसे लागा कमेंट करके हमें जरूर बताएगा और वीडियो को सस्क्राइब जरूर कीजेगा हमारे चैनल को मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो